निम्रित और प्रियांका में फिर हुआ जगडा निम्रित ने लगा आए प्रियांका पर आरोब पर आपको बता दें कि बिग बॉस की घर में नॉमिनेशन की प्रक्रिया फिर शुरू हो चुकी है यानि कि अब जो घरवाले हैं वो एक दूसरे को टार्गेट कर रहे हैं और कर रहे हैं नॉमिनेट वैल इसी वज़ा से नॉमिनेशन की आग लग चुकी है इस वक्त घर में दरसल निम्रित और शिफ्ठाकरे दोनों ने प्रियांका को नॉमिनेट किया और इसी वज़ा से तीनों में लडाई हो गई वैल इसी वज़ा से जो निम्रित हैं वो प्रियांका को कहती हैं कि प्रियांका जैसे लोगों की बज़े से अब जनता को ये लगने लगा है कि रियालिटी शो भी स्क्रिप्टिड हैं और फेक हैं दरसल प्रियांका की लड़ाई सबसे पहले शालीन के साथ होती है, लेकिन शालीन को डिफेंट करने के लिए पहूंशते हैं निमरत और शिव। और फिर प्रियांका पर बरस पढ़ते हैं, जहां दोनों कहते हैं कि प्रियांका इस घर में अकेली नहीं आई थी, बलकि अपना सपोर्ट सिस्टम लेकर आये थी इतना ही नहीं वो ये भी कहते हैं कि प्रियंका ने सौंदर या शालीन टीन सभी का फायदा उठाया है विल इसी के साथ निमृत प्रियंका पर इतना बड़ा अरोप लगा चुकी है आप क्या कुछ कहना चाहेंगे इस पुरी अपडेट को लेकर हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताएं साथ ही टेलिविजन से जुड़ी सबी लेटेस अपडेट के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले